स्वागत है आप सभी का पूरी एनर्जी से इस क्लास में और क्वेश्चन नंबर 22 को भी आप लोग मेरे साथ सॉल्व करेंगे। बाईसवां प्रश्न, जब अधिगम करने वालों में स्वयं ही अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करते हुए तनाव उत्पन्न होता है तो ये स्थिति क्या कहलाती है? मध्य अभिप्रेरणा की स्थिति, आंतरिक अभिप्रेरणा की स्थिति, बाह्य अभिप्रेरणा की स्थिति या उपर्युक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 22 सही जवाब होगा ये आंतरिक अभिप्रेरणा की स्थिति होगी। क्या होगी? आंतरिक अभिप्रेरणा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 22 में सही जवाब होगा दूसरा विकल्प, आंतरिक अभिप्रेरणा होती है। तेईसवां प्रश्न देखिए, अभिप्रेरणा से संबंधित अवधान। एक नंबर का अभिप्रेरणा का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है। अभिप्रेरणा से संबंधित अवधान कौन सा नहीं है? बुद्धि, अभिक्षमता, सामाजिक अयोग्यता या अभिवृत्ति। क्वेश्चन नंबर 23 का सही जवाब होगा सामाजिक अयोग्यता। ये अभिप्रेरणा का अवधान नहीं माना जाता। और बुद्धि, अभिक्षमता और अभिवृत्ति ये अभिप्रेरणा के अवधान या तत्व कह लीजिए ये हैं। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? क्वेश्चन नंबर 24 है आपकी स्क्रीन पर। 24, कौन सी विशेषता आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं है? सही जवाब होगा वे हमेशा सफल होते हैं। ये आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बच्चों के लिए सही नहीं होगी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 25 आते हैं आपकी स्क्रीन पर है। 25वां प्रश्न देखिए, अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार एक शिक्षक के द्वारा सीखने को संवर्धित कर सकता है कैसे? विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने पर, अपेक्षाओं का एक रूप स्तर रखने पर, विद्यार्थियों से किसी प्रकार की अपेक्षाएं ना रखने पर या विद्यार्थियों से बहुत उच्च अपेक्षाएं रखने पर। तो गाइस पहला ही ऑप्शन यहाँ पर देखिए, विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने पर एक शिक्षक सीखने को संवर्धित रख सकता है। जब आप अपने स्टूडेंट से रियल वाली एक्सपेक्टेशन रखोगे, वास्तविक अपेक्षाएं रखोगे, तो ये चीज़ आपको सीखने के संवर्धित करेगा। ठीक है, एक विद्यार्थी मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है ताकि वो प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण हो सके। ये विद्यार्थी किस रूप से अभिप्रेरित है? वैयक्तिक, अनुभविक, आंतरिक या बाह्य? अगर मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने के लिए कठिन परिश्रम करता है तो ये किस प्रकार का अभिप्रेरण है? ये एक आंतरिक अभिप्रेरण के अंतर्गत आएगा। 26 का सी ऑप्शन, इंटरनल मोटिवेशन है ये, जो उसे प्रेरित करता है मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेना है तो ज़्यादा मेहनत करना, ये उसका आंतरिक अभिप्रेरण कहलाएगा।
Question number twenty seven, Mohit को बच्चों को पढ़ाना अच्छा लगता है, इसलिए वो बीएड की प्रवेश परीक्षा के लिए खूब मेहनत करता है। अब बताइए मोहित किस प्रकार से अभिप्रेरित है? आंतरिक, बाह्य, सक्रिय या बौद्धिक? 27 भाई मोहित को बच्चों को पढ़ाना अच्छा लगता है तो ये भी आंतरिक रूप से अभिप्रेरण का ही एग्जाम्पल होगा। आंतरिक रूप से अभिप्रेरण यहाँ पर सही जवाब होगा। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? क्वेश्चन नंबर 28, अट्ठाईसवां प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है? सही जवाब होगा लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि जो है, लक्ष्यों को प्राप्त करने में व्यक्तिगत संतुष्टि ये सीखने के लिए अधिकतम रूप से अभिप्रेरित करता है। क्वेश्चन नंबर 28 का दूसरा विकल्प सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। 29 देखेंगे आप अपनी स्क्रीन पर। 29 आंतरिक रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी, इसके लिए पुरस्कार की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। इसके लिए बाह्य पुरस्कार उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं है। इसका बाह्य रूप से अभिप्रेरित विद्यार्थी की तुलना में प्रेरणा स्तर कम होता है या इसके लिए अनौपचारिक शिक्षा की आवश्यकता नहीं है। देखिए, जो आंतरिक रूप से विद्यार्थी अभिप्रेरित है उसके लिए बाह्य पुरस्कार की उसकी अभिप्रेरणा को बनाए रखने के लिए पर्याप्त नहीं होती है बाह्य पुरस्कार। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 29 का दूसरा विकल्प यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब होगा, दूसरा विकल्प। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए आपकी स्क्रीन पर, उपलब्धि अभिप्रेरणा है चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति। उपलब्धि अभिप्रेरणा यही होगा, चुनौतीपूर्ण कार्य में डटे रहने की प्रवृत्ति जो है ये उपलब्धि अभिप्रेरणा अचीवमेंट्स मोटिवेशन है। क्वेश्चन नंबर 29 30 हो गया है आपकी स्क्रीन पर। अब 31 देखेंगे आप। क्वेश्चन नंबर 31 शैल्य मालकमल किरण श्रीवास्तव बिल्कुल सही जवाब आ रहा है आपका। अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण क्या है? सीखने वालों की स्मृति को तेज बनाता है, पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है, एक दिशीय रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है या नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। क्वेश्चन नंबर 31 चौथा विकल्प देखिए, नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है, ये है अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण।
ठीक है, अधिगम के प्रक्रम में अभिप्रेरण जो है ये नए सीखने वालों में अधिगम के लिए रुचि का सृजन करता है। थर्टी वन का चौथा विकल्प बिल्कुल सही होगा। आप अपनी कक्षा के किसी बालक को पढ़ाने के लिए उसे प्रेरित करने का कौन सा तरीका उपयुक्त मानते हैं? बहुत बहुत स्वागत है साक्षी सिंह इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टेस्ट सीरीज में। आप अपनी कक्षा के किसी बालक को पढ़ाने हेतु उसे प्रेरित करने का कौन सा तरीका उपयुक्त मानते हो? बालक के आत्मसम्मान को सुरक्षित करना, उसकी प्रशंसा दूसरे बालकों के समक्ष करना, उसे सकारात्मक प्रलोभन देना या बालक के प्रेरकों का मार्गांतरीकरण करना। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में चौथा विकल्प देखिए, बालक के प्रेरकों का मार्गांतरीकरण करना, ये बालक को पढ़ाने के लिए उसे प्रेरित करने का सबसे उपयुक्त तरीका माना जाएगा। चौथा विकल्प बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में, आपकी स्क्रीन पर होगा बिल्कुल क्लियर। थर्टी थ्री, सीखने में अभिप्रेरणा का स्थान। मार्गांतरीकरण का देखिए मतलब होता है जो मार्ग चल रहा है उससे उसको आ, चेंज करके मार्गांतरीकरण, बालक के जो प्रेरक हैं उसको मार्गांतरीकरण यानी मार्ग को बदलना, ठीक है, मार्गांतीकरण। व्यक्तिगत भिन्नताओं में कमी होती है, शारीरिक विकास होता है, अनुशासन की भावना का विकास होता है या सामाजिक गुण सीमित रहते हैं। थर्टी थ्री सही जवाब होगा, अनुशासन की भावना का विकास होता है। सीखने में प्रेरणा का स्थान इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे अनुशासन की भावना का विकास होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पर आते हैं, आपकी स्क्रीन पर होगा एकदम क्लियर, ये लीजिए। थर्टी फोर, मैस्लो के आवश्यकता अनुसार पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार कौन सी आवश्यकता सबसे अंत में पूरी होती है? थर्टी फोर, मैस्लो के आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार कौन सी आवश्यकता सबसे अंत में पूरी होती है? सम्मान, आत्मयथार्थता, सुरक्षा या सामाजिक। थर्टी फोर में दूसरा विकल्प देखिए, आत्मयथार्थता। ये आवश्यकता के पदानुक्रम सिद्धांत के अनुसार सबसे अंत में आत्मयथार्थता पूरी होती है, ठीक है। मैस्लो के अनुसार निम्नलिखित प्रेरणाओं में सबसे शक्तिशाली प्रेरणा कौन सी है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आपकी स्क्रीन पर थर्टी फाइव। मैस्लो के अनुसार निम्नलिखित प्रेरणाओं में से सबसे अधिक शक्तिशाली प्रेरणाएं कौन सी हैं? पैंतीसवां प्रश्न, तो दैहिक आवश्यकताएं, जी हाँ, दैहिक आवश्यकताएं जो है ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होती हैं, दैहिक आवश्यकताएं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन अच्छे हैं, आपको काफ़ी अच्छे लग रहे होंगे, आप लोग जवाब भी दे पा रहे होंगे। और CTET exam में मोटिवेशन टॉपिक से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है आपके एग्ज़ाम में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अच्छा कैसे? मैस्लो के अनुसार मैस्लो ने दैहिक आवश्यकताओं को सबसे ज़्यादा शक्तिशाली माना है। क्यों? क्योंकि बालक जो है अपनी फिजिकल नीड्स के प्रति ज़्यादा वर्क करता है, ठीक है। वो व्यक्तिगत सामाजिक नहीं, सामान्य सामाजिक नहीं, अर्जित प्रेरणाएं नहीं, बल्कि अपनी फिजिकल नीड्स को सबसे पहले रखता है, ठीक है, और इसके लिए वो ज़्यादा वर्क करता है, फिजिकल नीड्स। एक प्रेरणा व्यक्ति की एक अवस्था अथवा उन्मुखता है जो कि उसे कुछ व्यवहार करने और कुछ लक्षणों की खोज करने की ओर ले जाती है। प्रेरणा की यह परिभाषा निम्नलिखित में से किसने दी है? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, प्रेरणा की ये परिभाषा किसने दी है? Gardner, Murphy, N L N ने, आर एस वुडवर्थ या J P Guilford. Question number thirty seven में जे आर एस वुडवर्थ जो है सही जवाब होगा। आर एस वुडवर्थ ने कहा है कि एक प्रेरणा व्यक्ति की एक अवस्था और उन्मुखता है जो उसे कुछ व्यवहार और लक्षणों को खोजने की ओर ले जाती है। अंतर्नोद किससे उत्पन्न होता है? प्रोत्साहन, भूख, प्यास या आवश्यकता। थर्टी एट, तो दोस्तों आवश्यकता, ठीक है, ओके, फरमान बैग बिल्कुल ठीक है, कोई बात नहीं। आवश्यकता बिल्कुल सही जवाब होगा। चौथा विकल्प, अंतर्नोद आवश्यकता से उत्पन्न होता है। किसी विशेष होटल की मिठाई खाने की आवश्यकता को क्या कहा जाएगा? भूख, विशिष्ट भूख, प्रबल आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, अगर किसी विशेष होटल की मिठाई खाने की आवश्यकता है तो ये क्या होगी, क्या कहलाएगी? ये एक विशिष्ट भूख होगी, विशेष प्रकार की भूख होगी। दूसरा विकल्प यहाँ पर सही जवाब होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी, क्वेश्चन नंबर चालीस आपकी स्क्रीन पर होगा। फोर्टी, ये लीजिए, वेरी क्लियर। चालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे जैविक अभिप्रेरक में आप नहीं रखोगे? प्यास, भूख, यौन या उपलब्धि आवश्यकता। चालीस, देखिए जैविक अभिप्रेरक में प्यास भी आती है, भूख भी आती है, यौन भी आता है, लेकिन उपलब्धि आवश्यकता जो है ये भौतिक अभिप्रेरक है। जैविक ना होकर के हम इसे भौतिक अभिप्रेरक की श्रेणी में रखते हैं।
निम्नलिखित में से किस अभिप्रेरक को कुछ मनोवैज्ञानिकों ने जैविक और अर्जित दोनों श्रेणियों में रखा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। भूख, नींद, लिंग, प्यास। तो यहाँ पर जो लिंग है ये जैविक और अर्जित दोनों श्रेणियों के अभिप्रेरक माना जाता है। ठीक है, लिंग सी ऑप्शन। अपना अपना इंटरेस्ट है। जिन अभिप्रेरकों को व्यक्ति अपने सामाजिक वातावरण में सीखता है उन्हें क्या कहा जाता है? सामाजिक वातावरण में सीखने वाले अभिप्रेरक को अर्जित अभिप्रेरक कहते हैं। देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना आप सब, है ना, क्योंकि सारे क्वेश्चन लेवल के हैं।